चलिए तो हम लोग बात कर रहे थी, NCEIT Books कप्छा 10B की आर्थिक विकास की समझ के नाम से जो आपकी वुक्स से उसी गिवारे में हम लोग बात कर रहे थी, यह आपकी एकोनोमी की वुक है, यानि की अर्द्विवस्था, तो इसमें अगी तक हम लोग दो चेप्टर आपकी ख तो आप समय रहते हुए इन्हें पढ़ लें, क्योंकि मैं बार बार बोला हूँ कि इनका कोई दूसरा विकल्प नहीं है आपकी पास, और समय है जब तक पढ़ लें, एक से दो बार कम से कम पढ़ना ही आपको, अगर और भी जाना आपके पार टैम है, तो आप जितना जान होगा कि जितनी नेव जो भरी जाती है वो, जितनी मजबूत होगी उतने ही साथ से वो मकार मजबूत होगा, वैसे तो आपको कर्चा 16-12 तक की पढ़ने है, अगर टाइम नहीं है आपके बास, तो 9 से बार है तो पढ़ना ही है आपको, और जो भी आपके लिए जरूरी है वो सभी टेलीग्राम पर डाल दी गए है, वहां से डाउलूड कर लिजे, वह वहीं ही डाली गए है जो आपकी सिविल सर्विस के लिए जरूरी है, इसके लिए परिशान भी आपको नहीं होना पड़े है, एक मन मोहक और कोतु हल्प सिभरा पिशह अर्शास, विद्याटि यह हैं कि विद्यारती समझें और परकें कि किन सामाजी परिस्तितियों में मुद्रा के कौन से रूप पेउप्त होते थे, मुद्रा के आधोनीक रूप में बैंक पेडाली से जुड़े है, इस अध्याय के पहले भाग में मुख विचार यही है, बारत की मौजूदा इस् नहीं दिरे विश्तार हो रहा है, इसके चलते विद्यारतीयों के पास इस विशय को अपने आप समझने के कई आउसर हैं, हमें मुद्रा के कार्यों पर आपचारिक रूप से विचार करने की जरूवर नहीं है, लेकिन इसे सवालों के रूप में उभर न दीजे, मुद्रा जनता के पास करेंसी और बैंकों में इनकी मांग जमाओं से मिलकर बनता है, यह मुद्रा है, जिसका लोग अपनी इच्छा नुसार उपयोग कर सकते हैं, और सरकार को यह अस्वनिश्चित करना होता है, कि मुद्रा पेडाली सर्था पूर्वक काम करें, क्या होगा यदि स और एक हजार उपय के करेंसी नोटों को आमान निगोसित कर दिया गया था, लोगों से कहा गया कि बे इन नोटों को एक निश्चित आउदी तक बैंक में जमा करने और बनले में पास्व और दो हजार उपय के नए नोट प्राप्त करने, आप सूचिए कि इसकी जगे अग बीमुद्ध्री कर्ण कहते हैं, क्या कहते हैं, इससे लोगों को लेंधें के लिए नगधी किस्तान पर बैंक की जबाऊं को प्रियोग करने के लिए ब्रीव प्रौसाहध क्या गया अताहा बैंक से बैंक अस्तान तरण, इंटरनेट मोबाइल पॉन, चेक, ATM कार्ड, दुकानों पर POS.2, पॉइंट मसीन, द्वारा नगदी रहे लेंदेन विधिया उपयोग में आई हैं, इनको लेंदेन के लिए नगदी की आपसक्ता को कम करने के लिए तथा वेस्ट आचार को ने के लिए आपके पॉइंट सामेल हैं, जैसे फॉन पे हो गया, ओनलाइन बैंकिंग हो गया, नेट बैंकिंग हो गया, कार्ड हो गया, ATM हो गया, मतलब इसमें कम से कम आपका नोटों का उपयोग किया जाए, और बाकी आप ओनलाइन, आप देखते हैं, वो पानी पूरी पू क्योंकि अभी भी लोग ओनलाइन पेमेंट करने से डरते हैं, कहीं उनका पेमेंट दूसरी जगें न चला जाए, कहीं परेशानी खड़ी न हो जाए, विद्ध्यार्ति को उन बेहत चेत्रों का, चेत्रों का को लोज बनाने के लिए कहा जा सकता है, जिनमें नगत और नग साख आर्थे, जीवन का एक महत्कूर्त थे, इसलिए इसे आउधार्नात्मक इस्तर पर समझना जरूरी है, अध्या की दूसरे भाग में इस पर नज़र डाली गई, कि किसी भी साख बेवस्था में किन पहलूँओं को देखा जाता है, तथा इसका लोगों पर क्या असर प कराया जाए, साख से जुड़ा एक अन्दमत्पूम मुद्दा है, कि यह सभी के लिए उपलब दो, खास तोर्पुसे गरीबों के लिए और यतुचे सर्थों पर, हमें इस बात पर जोड़ देना होगा, कि लोगों के अधिकार और इसके बिना इस वर्क का बड़ा हिस्सा विकास पिक्रिया से बाहर रह जाएगा, बहुत से नवीन प्रयास जैसे की गरामीड बैंकों के हस्तचेप से विद्याजियों को अवबत कराया जा सकता है, लेकिन यह समझना ज़रूरी है कि हमारे पास सभी सवालों की जवाब नहीं है, हमें नई तरीके टूनने की आ सकत है और यह है विकास पिल दिसों के सामने सामाजिक चुनोतियों में से है, याद रखी इसलिए बता रहा हो कोई जरूरी नहीं था, लेकिन हम लोग आवित पढ़ेंगे क्या क्या, उसी का एक ओबर विव दिया गया है, और जानकारी के आपको लिए बता दूं कि इसमें जो आखड़े लिए गए है, वो इसी से सम्मंध्या जैसे इस अध्याय में आपचारिक अनुपचारिक चित्र के साथ सम्मंध्या आखड़े, राष्टी पीती दर, सर्विक्चन, संगठन द्वारा, गिरामीट कर जो की पर किये गए सर्विक्चन के लिए इस तरह से में लिए गए हैं, यहां से आपकी बुक्स में मैन बुक्स है है, वो तो आप समय रहे हैं, यह जब भी बुक्स पढ़े हैं तो आपको कोई टीचर तो LCEIT पढ़ाएगा नहीं, आप अगर सिविल सर्विस की कोचिंग भी कर रहे होंगे, तब भी आपको देखा हुआ कि LCE CRT नहीं पढ़ाए जाती, वहाँ वो आप अपनी जो उनकी मैन बुक्स होती है, टेक्स्ट बुक्स लिखते थे, उनी इसको समझाते हैं वो लोग, तो आपको यहार इन्हें भी पढ़ लेना है, मुद्रा भी निवे का एक माध्यम, मुद्रा के इस्तिमाल है हमारे रोजा सूची बना सकते हैं, बस दिमाख में याद बखे इस तरह की जो भी काम करने के लिए बोला जाए बस अपने दिमाख में कर लिया खरिएगा, आपको पैक्टिकल करते हुए नहीं बैठ जाना है, आप जाते हैं कि हजारों बस तो यह आप खरीदते हैं, दिन में कोई या को आपको बस तो जरूरत पढ़ती रहती है, उसमें आप लोग मुद्रा तो देते हैं ना, उन्हीं की सूची बना सकते हैं, दिमाख में बस इतना पेसर नहीं डालना है, बहुत अच्छे से पढ़के निकल दे जाए, ठीक है, क्योंकि आप समझेए कि अगर इस तरह के पैक् लेकिन कुछ माबलू में हो सकता ही कि लेज़नें होतें बक्त, मुद्रा का उप्योर आधार बदार ना हो, केवल बात में बोक्टान करने का वादा हो क्या आपने कभी सोचा है कि खरीददारी मुद्रा के जरीए क्यों होती है कारण बहुत सरल है जिस वेक्ति के वास मुद्रा यानि की पैसा है वह इसका बिनीवाय किसी भी बस्तु या सेवा करीदने के लिए आसानी से कर सकता है इसलिए हर कोई मुद्रा के रूमें बुख्ताल लेना पसंद करता है फिर वह उस मुद्रा का इश्तिमाल कगत अपनी जरुर्तों की चीज़ें खरीदने के लिए करता है एक जूता निर्माता का उधारान की देखते हैं वाइबाज़ार में जूता बैच कर ग्याउंख் खरीदना चाहता है। जूता बनाने वाला पहले जूते के बftले मुद्रा कड़िकाश्थेभी नाधि करेगा है, एक बात आप लोगों को बता दें तो आपको दूसरी चीजी लेनी है, जैसे नमक लेना है, तो आप दुकान पर जाएंगे, गेंउते देंगे, और उससे नमक ले लेंगे बदले में, एक पिक्रिया आपने देखी होगे, गाओ की तरफ जब मर्टके की जरूरत पड़ती है, इस तरह की कुछ सामानों की, तो यह वही पिक्किरिया है, समझ रहे हैं, फिर उसके बाद आपकी समझ में आना चाहिए कि, आपने देखा है कोई बस तु महेंगी है, कोई सस्ती है, इस तरह से एक अच्छा, आप कह सकते हैं, क्रमा का जो भी मतलब बिवस्ता नहीं हो पारी थी, कि अब देश में हमारे तुमन करेंसी की जरूरत थी, यानि कि सब जने, अगर कोई आप सोचिये कि तमिल आडू से आ रहा है, दिल्डी खूमने, या फिर कहीं भी आ रहा है, अगर आ उत्तरब दिस कहीं भी, तो उसे एक करेंसी ता होनी चाहिए, जो उसका यूज कर सकता है, तो हमने एक कोमन करे बना लिए और इस पर देखा होगा अपने की RVI की गवर्नर की हर्स्ताक्षर रहते हैं वो आपको गारंटी देते हैं अगर आपको 2000 का जो नोट आया हुआ है इस पर भरोसा नहीं है तो आप पहन के जाकर कह सकते हैं कि अमें वरोसा नहीं है आपको उसके बदले या तो आपक से कोई दे देगा या आपको फिर उसके बदले उतना सोना दे दिया जाएगा टीक करन्सी के रों में ऐसा है जरा सोचिए कि जूता निर्माता यदि बिना मुद्रा के इस्टिमाल की जूते का सीधी ग्यहूं से बिनिवाय करता तो उसे कितनी कटना ही होती है उसे ग्यहू इसे आवस्तक्ताओं का दोरा सहयोग कहा जाता है एक बेक्ती जो बस्तु बेंचने की एक्षा रखता है वही बस्तु दूसरा बेक्ती खरीदने की भी एक्षा रखता हो बस्तु बैमने बिनिवाय पिडाली में जहां मुद्रा कॉप्यों कीए बिना बस्तुओं का आखिर एक करेंसी यानि कि मुद्रा जो कॉमन मुद्रा है इसे लाया क्यों गया है आप सोचिए कि आपको अगर इन्हीं का उधारन ले लिए जूता और गेंगा अगर आप सोचिए कि आपका मतलब दोनों में तैनी होता है कुछ उंचा नीचा होता है कोई कहता है कि हम इतना लेंगे इतना तो आप दूसरे के पास जा भी नहीं सकते हैं कि फिर आपको दूसरा देखना पड़ेगा या तो गेंग वाला या जूता वाला लेकिन आपके पास مुद्रा होगी तो आप क्या करेंगी कि दूसरे के पास तीसरे के पास जिसके पास आपका मतलब अच्छे से सोधा हो जाता है उससे खरीच सकते हैं एक समझ सकते हैं आप लोग कि अगर आपके पास ना होधी मुद्रा currency ना होधी यानि कि नोट ना होते, तो आप किसी एक दुकानदार के पास जो सौधा होती, उसी से खरीद भाते, समझ रहे हैं, दूसरा पता है मालू चला कि उससे भी कम ले रहा है, तो आप एक सहर से दूसरे सहर भी जाकर आप ले सकते हैं, आपको एक से पसंद नहीं है, दूसरे के पास, दीसरे के पास, चौपतरे के पास आप जा सकते हैं, यह आपकी सुधा हुई है, मुझे जूते चाहिए, लेकिन मेरे पास ग्यहू नहीं है, अब घड़ा है इसके पास, अब इसे क्या जरूरत थी, जूते वाले को ग्यहू भी, अब ऐसा दो है नहीं कि वो घड़ा ले ले जूत, ग्यहू के बतले, इसकी तुल्ला में ऐसी अर्दविश्था जहां मुद्रा का प्रेयोग होता है, मुद्रा मत्वून मद्वर्दी, भूमिया पिलान करने करके, आवसक्ताओं के दोहरे सहयोग की जरूरेट को खतम कर देती है, पर जूता निर्माता के लिए जरूरी नहीं रह जाता, कि वो किसी ऐसे किसान को ढूड़े, जो ना केबल उसके जूते खरीदे बनकि साथ-साथ उसका ग्यहू भी बैचे, उसे केबल अपने जूते के लिए खरीदा नूलना है, एक बार उसने जूते मुद्रा में बदल दिये, तो है बाजार में किया हूँ, या पर कहीं ने कोई बस्तू करी सकता है, चुकि मुद्रा विनिवय बिक्रिया में मध्धेता का काम करती है, इसे हम लोग बिनिवय का माध्यम कहते हैं, पहले आप सुनते थे कि बस्तू बिनिवय का माध्यम गुआ करता था, यानि कि एक बस्तू का, दूसरे बस्तू के से बदला, अभी भी इस तरह कि आप गाव में, ग्रामीट शित्रों में विक्रिया देखते रहते हैं, या आपका वीश का नोट हो गया, पांच का नोट, पांच का सिक्का, अब चलते हम लोग मुद्रा के आतनिक रूप की बात करते हैं, हमने देखा है कि मुद्रा ऐसी चीज है, जो लेन्देन में बिनीवय का माद्यम बन सकती हैं, सिक्कों के चलन से पहले, तरह-तरह की चीजें मुद्रा की रूप में इस्तिमाल की जाती थी, उधारन के लिए बहुत पैरंबी काल से ही भाठी अनाच और पसु का मुद्रा की रूप में इस्तिमाल करते थे, इसके बाद सोना चान्दी और अस्तामे जैसी धातूं कि सिक्कों का चलन हुआ जिसका चलन पिछली सदी तक रहा यह आप देख रहे हैं कि प्यारंबेक आहट सिक्के लगबग आपके पच्चीस सो बर्स पराने हैं यह आपके गुप्त कालीन सिक्के एक तुगलक के समय के सिक्के यह आप देख रहे हैं अकवर कालीन सोनी की महर है यह आपका आधुनिक सिक्का एक रूपे का देखते रहते हैं आप लोगी सिक्क यही है करेंसी मुद्रा के भी आधुनिक रूपों में करेंसी कागज की नोट और सिक्के सामेल हैं आपके बे चीज़ें जो पहले मुद्रा की रूम में फिरिप की जाती थी उसके विपरीत आधुनिक मुद्रा बहु मोल्ग धातूं जैसे सोना चांदी और तामी की बनी सिक्कों से नहीं बनी है अनाज और पसुओं की तरह बे रोज मर्या की चीज़ें भी नहीं है आधुनिक मुद्रा का इस प्रिकार का अपना कोई इस्तेमाल भी नहीं है आप सोचिए दिमाग में लाईए कि अगर इस समय एक सिक्का चांदी का बनता होता है तो आप सोचिए कि वैसे उसकी क्राइश सकती क्या होती एक रोपे की बराब तो लोग क्या करते होते कि उस सिक्के को चांदी में मतलब कनवर्ट करके को इस चांदी की गहना बना के बाजार में प्रेंज देते तो उन्हें उससे जानदा मतलब फायदा होता समझ रहे इसलिए आपने देखा है कि छोटे-छोटे आने लगे हैं आप सिक्के पहले बहुत बजन में भी बहुत जानदा बखरते थे और बड़े-बड़े सिक्के आते थे क्योंकि हमारे देख में दिमार की कमी नहीं है अगर उन्हें मालुकु चल जाए कि एक सिक्के करती है भारत में भारतिये रेजर बेंक के इंद्रिये सरकार की तरफ से करेंसी नोट जारी करती है भारतिये कानून के अनुसार किसी वेक्ति या संस्था को मुद्रा जारी करने की इजाजित नहीं है इसके अलावा कानून मीनवाय के मात्यम की रूम में मात्यम की रूम में रुपे का इस्तेमाल करने की बैदिता पिदान करता है जिसे भारत में सौधे में अदाएगी के लिए मना नहीं किया जा सकता है भारत में कोई भी व्यक्ति कानूनी तौर पर रुपेयों में अदाएगी को स्विकार नहीं कर सकता है इसलिए रुपया ब्यापक इस्तर पर ब बैंकों में निच्चेव लोग मुद्रा बैंक में निच्चेव की रूम में रखते हैं किसी समय पर लोगों को रोज मर्या की अवस्क्ताओं के लिए कुछ ही करेंसी की जरूरत होती है उधाराने के लिए है मैने के आखिर में बेतन वाली मर्यदूरों की अत्रेक्त नगत होता है लोग इस अत्रेक्त नगत का क्या करते हैं इसे बैंक में अपने नाम से खाता कुलवा कर जमा कर देते हैं बैंक के जमा सुएपारे करते हैं और इस पर ßूध भी देते हैं इस तरह लोगों का धन्स बेंकों के पास सुरख्षित रहता है और इस पर शूध भी मिलता है यानि पिजफ ब्याज में ही मिलता है लोगों की आपनी आवस्तक्ताओं के इसार इसमें से धन निकालने की सुध्या भी उपलफ्त होती है चुकि बैंक खातों में जमा धन को मांग के जरिए निकालना जा सकता है इसलिए इस जमा को मांग जमा कहते हैं याद र rolled कि मैं एप लोग जमा करते हैं उसका क्या करते हैं वो मैं आप मैं नमा क्या क्वाइन को बार रिखते हैं और सोसुछ यहां रॉर्ड यह 100 रोपेगा देख रहा होगा आपको, मांग जमा एक अन्य दिल्चस्प सुगिधा देता है, यह सुगिधा इसे मुद्रा का विदिवय का मात्यम मात्कून लक्षन किदान करती है, आपने नगत की वज़े चेक से बुक्तान के बारे में कई दुवार सुना होगा, चेक से दूसरे वेक्ति को एक खास रकम का वुपतान करने का आदिश देता है, सीधा सा कहने में का मतलब यह है, कि आपने SBI यानि कि State Bank of India में अकाउंट खुला है, आपकी अकाउंट से जोड़कर एक चेक बुक आपको दे दी जाएगी, आप उस चेक को जब भी किसी को भर के दे देते हैं, अगर आपके Bank में पैसा है, जितना आपने भरा है उसतना पैसा कम से कम है, तो आपका Bank accept हो जाएगा, जो भी चेक है, और अगर नहीं है तो आपका Bounce हो जाएगा, और Bounce होता है, तो आपको देखा है कि आपने किस तरह से दन्र की पराउदान भी रखे गए हैं दीगा, चेक का द्वारा भुफदान, यह आप देखते रहते हैं, जूता निर्माता, एम सलीम को चमड़ा आपूर्ती करता को भुफदान करना है, इसके लिए वाए एक बिसेश रखम का चेक लिखता है, और था जूता निर्माता अपने Bank को चमड़ा आपूर्ती करता को यह रकम देने का अधिस्ट देता है चमडा आपूरती कहलता है, यह चेक लिए जाकर अपने बैंक ठाथे में जबा कर देता है और धन एक बैंक खाते से दूसरे बैंक खाते में कुछ दिनों में अंतरित हो जाता है यानि की ट्रांसपर हो जाता है यह लेंदे बिना नगत की यदाएंगी कोई पूरा होता है, इस तरह से आप देख सकते हैं, इसी तरह की चेक होती है न, यह है, एक चेक नम्मर हो गया, यह आपके बैंक की बैंक द्वारा पे प्तकोर्ड हो गया, यह आपकी बैंक साखा, संगया, एक खाता नम्मर ताफ का दिया रहता है यहां रुपे हो गए ठीक है इस तरह हम देखते हैं कि मांग जमा में मुद्रा के इनवाय लच्छन मिलते हैं मांग जमा के बदले चेक लिखने की सुविदा से बिना नगत का इस्तिमाल कि ए सिधा भुक्तान करना संभव हो जाता है चुकि मांग जमा के बदले कोई भी मांग जमा या भुक्तान नहीं होगा मुद्रा के आधुनिक रूप करेंसी और जमा आधुनिक बेंक पेडाली की कारपडाली से बहुत करीब से जुड़ी हुई है इसमें आप देखेंगी सुविदा जरक भी है क्योंकि आपको ना पैसे निकालने की आपका सकते यह आपक केड़िक डैविट कारी पात करते हैं यह यह एक दिल्चस्प करेंों सब्सक्राइब करते हैंavors कि रेंक यह दिल्चस्प कर्या विदी काम कर रहे है बेंक जमा रकम का एक छोटा हैसा आपने पास नगत के रूम में रखते हैं वो धारन के आजकल भारत में बैंक जमा का केबल 15-30 हिस्सा नगत के रूम में अपने पास रखते हैं इसे किसी एक दिन में जमा करता हो द्वारा धन निकालने की संभावना को देखते हुए यह अपराधान किया गया है चोकि किसी एक बिसे इस मुझे जमा करता ही, नगत निकालने के लिए आते हैं, इसलिए बैंक का काम इतने आत, नगत से आराम से चल सकता हो यानि गहने का मतलब है कि आप सोचिए कि 100 रुपे जमा हुए तो उसमें से 15 रुपे ही रखती है बैंक कितने 15 रुपे ही रखती है अब यह नहीं हो सकता है कि 100 रुपे जिन जिन लोगों ने जमा किये हैं वो सभी एक ही दिन में आ जाएं और बोले कि हमारा पैसा बापसी कर कि इतने से जादा आप पैसा नहीं निकाल सकते हैं इस दिन में जब आपने कई बैंक आप दिवाली या होने की कागार पर खड़े हुए और जन्ता को भरोसा नहीं रहा कि यह बैंक आंगे चल पाएगा यानि चल पाएगा तो सभी पहुंच गए एक दिन निकालने के होगी विवस्ता होगी इबाद में निकाल सकते हैं तो इसलिए पंदरर पितिसत रखा जाता है बाकी का आप सोचेंगे कहीं और रेड दे दिया जाता है बैंक जमारासी के एक बड़े भाग को रेड देने के लिए इस्तेमाल करते हैं बिविन आर्थिक गतिविदियों के लिए रेड की बहुत माग में रहती है हम इसके बारे में आगे आने वाले खंडों में और पढ़ेंगे बैंक जमारासी का लोगों की रेड आवसकताओं क को बूरा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं इस तरह बैंक जिनके पास अत्रेक्त रासी है जमाकर्दा एवं जिन्हें रासी की जरूरत हैं यानि कि कर्दार के वीच मद्धिश्टा का काम करते हैं बैंक जमा पर जो ब्याद देते हैं उससे जाना ब्याज रिड पन लेते है कर्दारों के लिए ब्याज और जमा करताओं को दे गए ब्याज की वीच कांटर बैंकों की आये का प्रमोग स्रोथ होता है आप सोचिए कि या बैंक के पास कोई खजाना तो है नहीं वो इसी से पैसा कमाती है आपने जो जमा किया उस पर आपको छोटा सा ब्याज देंगे और जिसे वो दूसरे को दे रहे हैं तो उस पर अधिक ब्याज लेंगे इस तरह से उनकी एक जो भी फिक्क्रिय रहती है जो भी खर्च रहता है वो भी उठाते रहते हैं और अपने पास कुझी भी बनी रहती है जमा करता है यह लोग जमा करते हैं लोग धन निकालते हैं और ब्याज बाते हैं इस तरह से जमा करें यह बैंक माल दीजे और यहां से निकालने की बात की जा रहे हैं बैंक की आए बढ़ती है किस तरह से लोग रेड़ लेते हैं करज़िदार हैं यह आपके यह जमा करता हुगा यह करता है और लोग रेड़ लोटाते हैं और ब्याद देते हैं आपने सुना होगा कि आपने सिक्षा के लिए लॉन लिया हुआ या फिर किसी और चीज के लिए पसो पालने के लिए या पर कोई आप एक्टरी लगा रहा है उसके लिए भी लोगई तो पर आप लोग आप देते हैं या नहीं देते i तो यह आप से जो व्याज लेंगे वह जाना होगा और जने इनंहें व्याज देना है बैंक को, उन्हें कम बैंक को इस तरह से एक प्क्रिया चली रहती है बैंक आप दोनों के बीच एक मद्यश्टा का काम रहे हैं समझ रही है अब बात करते हैं साप की दो विविन इस्तितियां हमारे रोज मरिया की गतिविदियों में ऐसे बहुत से लेंदेन होते हैं जहां किसी ना किसी रूम में रेड का प्रयोग होता है रेड उधार से हमारा ताथ पर एक सहमती से है जहां साहुकार करज को धन बस्तु हैं एवं स कि अपसे 2 महीने के बाद तिवार का मौसम है और जूता निर्माता सलीम के पास सहर के एक बड़े व्यापारी से 3,000 जूते जोड़ी जूते की मान आते हैं जिसे उससे एक महीने के अंदर पूरा करना है उत्पादान के काम को समय पर पूरा करने के लिए सलीम को उससे लाई और चिपखाने के काम के लिए अतरिक्त मजदू रखने की आवसिता है उससे कर्चा माल भी करिदना है इन सभी खर्चों को पूरा करने के लिए सलीम दो सरोतों से रड़ लेता है पहला वैज कमड़ा व्यापारी को चमड़ा अभी देने का प्रिस्ताव रखता है और बात में बुपतान करने का वादा करता है दूसरा हुआ है इस बड़े व्यापारी से एक हजार जूतों के लिए अरग्यम बुपतान की रूम में नगत करज लेता है और तथा महीने के महीना कितम होने से पहले पूरा ओरडर पहुंचाने का वादा करता है महीने के आकरे में सलीम जूते पहुंचाने में कामयाब होता है उसे अच्छा खासा लाब भी होता है और वह उधा लिए धन की अदाइगी भी कर देता है इस तरह से आप देखते हैं कि हर जगे आपने देखा होगा कि इसे आप लोग वहां भी देखते हैं किसानों की फसल आ ही आजाता है एक पिकरिया चलती रहती है पहले आपने देखा है बैंक कम ही उगा करती थी जिराबिट शेत्रों में तो वहां इन्हें साहुकारों का दबदबा रहता था सलीम उत्पादन के लिए कारसील पूंजी की जरूरत को रेड के द्वारा पूरा करता है रेड होसे उत्पादन के कारसील खर्चों तथा उत्पादन को समय को पूरा करने की मदद करता है वह अपनी कमाई बड़ा पाता है इस पिकार रेड एक महत पूंड एवं तथा सकारा आत्म भूमिका पता करता है अब बात कर दें सुपना की समस्या एक चोटी किसान सुपना अपनी तीन एकड जमीन पर मुंफली हुआती है वह इस उमीद पर की फसल देयार होने पर कज को अदा कर देगी खेती के खर्चों के लिए साहुकार से दल लेती है फसल पर कीड़नास कर्ज बड़ी रकम बन जाता है अंगले साल से अपना क्यती के लिए दुवारा उदार लेती है इस साल पसल सामान रहती है लेकिन इतनी कमाई नहीं होती ही कि वह अपना कर्च वापस कर सके वह कर्ण में फट जाती है उस कर्च को चुपाने के लिए अपनी जमीन का कुछ चिस्ता बैचना पड़ता है इस पिक्रिया को जो आपने देख रहे हैं आकिसान की विक्रिया यह आप देखते हैं जादर आपने देखा है कि अभी भी चाइना यही पिक्रिया अपना रहा है क्या कर रहा है कि आपने देखा होगा कि पाकिस्तान को इतना रड दे चुका है कि पाकिस्तान के बास चुकाने के लिए छमता नहीं हो तिनी तो क्या करता है कि रिड का जो ब्याज है उसका भी गुपतान वो चाइना से लेकर ही करता है यही पिक्रिया उसने चाइना ने चीन में अपना कर चाइना ने स्री लंका में अपना ही यही पिक्रिया वो अप नेपाल पर भी थो परा है और यही पिक्रिया वो इरान पर भी आपने देखा है कर रहा है इससे क्या होता है कि आप इतने जाल में पश जाते हैं रिड़के कि आप चुका नहीं पाते हैं और या तो आप अपनी जमीन में देंगे या कुछ आपके प में पहुंच सकते हैं लेकिन आपके आ कि जो भी फसल है कि इसे करसी को मानसून का जूगा खह जाता है कहने का मतलब है कि अगर फसल अच्छी वगी यॉन इसका नहीं रहा तो फसल की स्तिति पर काफी करच होता है, इन आक्तों को खरीदने और फसल की विक्री होने के कम से कम तीन से चार महिने का अत्राल होता है, आमतौर पर से किसान रितु के आरंग में फसल होगाने के लिए उधाल लेते हैं, और फसल तेयार होने के बाद वापस देती है, उधारी की अदागी मुक्ता फसल की कमाई पर निदा रहती है, समस्या यह नहीं है कि जो उनकी जो भी रिड़ ले रहा है, उसकी अदाईगी किस तर ऐसे होगी है, समस्या यहाँ पस जाती है कि आप बैंक से जो रिड़ लेते ह वो बड़ा, मतलब ब्याज कम देना पड़ता है उस पर, आप समझी हो, और जो साहुकारों से हम रिड़ लेते हैं, बेचोलिया, यानि कि आप देखते हैं, सेट से जो रिड़ लेते हैं, उस पर यह बहुत बड़ी रकम ली जाती है रिड़ ब्याज के रूम में, तो इसल अपना की कमाई को बढ़ाने की वज़ाए, उसकी स्तिती बड़त कर दी, इसे आम भासा में कड़ जाल कहा जाता है, क्या कहते हैं, कड़ जाल, इस मामले में रिड़ करदार को ऐसी परिस्तिती में धकिल देता है, जहां से बाहर निकलना काफी कष्ट दायक होता है, और इस्तिती में रिड़ आय बढ़ाने में सहयोग करता है, जिससे बेक्ती की इस्तिती पहले से बेहतर हो जाती है, दूसरी इस्तिती में फसल बरबाद होने के कारण, रिड़ बेक्ती को अपने जाल में फसा देता है, सुपना को कवज उतारने के लिए अपनी जमीन का एक हि इस पाष्ट है कि उसकी स्थिति पहली की तुला में बत्तर हुई है रेड ओपयोगी होगा या नहीं या परिस्थिति की खत्रों और हानी होने पर प्राप्त सहयों की समावना पर निर्भड करता है यानि की फसल पर आपका पूरा निर्भडता कि किस तरह से आप समझ सकते है अब बात करते हैं रेड की सरतों की हान रेड समझोती में ब्याद दन निश्चित कर दी जाती है जिसे कड़दार महाजन को मूल रकम के साथ अधा करता है इसके अलावा उधार करता को कोई समर्द तक रेड अधार यानि की गिर्वी रखने के लिए रखने की मान कर सकता है यानि की जो आप सेर्ट को समझते हैं अगर आप से कह देता है कि गिर्वी रख देजी या तो आप कोई देखते हैं अपने मतलब आहुसन रख देते हैं अपने घर परिबार महलाओं के लिए समझें तो यही होता है अधिकतर गाउं में यही देखा जाता है या फिर आप और भरोसा होता है कि आप चुका देंगे तो इसलिए आपको रेड़ देता है समर्थक रेड़ादार ऐसी संपत्ती है जिसका माली करदार है जिसे जैसे कि भूमी इमारत गाड़ी पसु बैर बैंकों में पूनी और इसका इस्तेमाल होए उधार करता को गारंती देने की रूम में करता है जब तक कि रेड़ का भुकतान नहीं हो जाता है यदि करदार उधार वापस नहीं करपाता तो उधार करता उधार दाता को भुकतान प्राथ्थी के लिए संपत्ति या समर्थक रड़ाधार वैचने का अधिकार होता है जैसे संपत्ति जैसे कि जमीन बैंकों में जमा पूझी पसु इत्यादी समर्थक रड़ाधार क्याम उधार है जिनका उप्यों करज लेने के लिए किया जाता है एक बात और आपने देखा होगा कि पहले क्या होगा करता था कि बच्चों को भी एसाहुका ले लेते थे उनसे भी मतलब बंदुआ मजदूरी करवाते थे क्या करते थे कि आपके जैसे किसी रड़ लिया किसी कसाने वो नहीं चुका पा रहा है वो चुकाने की तिति में नहीं तो इसके बच्चों को अपने या रख लेते दे और काम करवाते थे सेट ठीक तो उसे भी जशूली करते रहते यह भी कई जगे आपको देखने को मिलें आवास रेड यानि की घर के लिए जो रेडर मेगा ने घर के दिने के लिए बैंक से 5 लाक रुपी का कर्च दिया इस कर्च पर व्याज की वार्षिक दर 12 पिती सते इस कर्च को 10 साल में मास से किस्तों में लोटाया जाना है मेगा को बैंक से कर्च लेने से पहले उसे अपनी नौकरी और वेता संब्धी रिकावर्ड दिखाने पड़े पड़ते हैं बैंक नए घर के सभी कागज रड़ाधार की रूम में रख लेता है जो भी आपने देखा हुगा घर रख लेते हैं आप लोग तो उसके कागज भी एक गा बैंक से रिड़ की सर्ते करते हैं यानिक इसमें जो भी सर्ते निधारित की जाद दीए इतने टाइम पर चुका देंगे इतना ब्याज रही था गिर्वी की रूम में क्या रखा जा रहा है यह सबको सर्ते करते हैं रिड़ की सर्तों में एक रिड़ विवस्ता से दूसरी रिड़ विवस्ता में काफी फड़क आ जाता हैं कर्ज की सर्ते उधार दाता हो और कर्जदार की प्रत्किती पर भी निर्वर करती हैं अंगले बाद में ऐसे उधारन दिये गए हैं, जा विवेन रिड़ ब्योस थाओं, में रिड़ की सर्तें अलग-लग होती हैं ये कुश्चें से ने देखते रही है आराम से विवित पिकार की साथ प्रबंदन एक गाउं का उधारन लेकर हम लोग देखते हैं रोहित और रज्यन ने कक्षा में रिड़ की सर्तों के बारे में पढ़ना खतम किया था वे अपने इलाके की पिकलित विवित पिकार की रिड़ प्रबंदन को जानने क्यों हो सकते हैं कौन लोग उधार देते हैं, कर्दार यानि की लेने वाली कौन होते हैं रेड़ की क्या-क्या सर्ते होती हैं, उन्हें अपने गाउं के कुछ लोगों से बात करने का फैसला किया आंगे आप उनका लेखा पड़ सकते हैं 15 नमबर 2016 को हम सीधा उन खेतों में जाते हैं स्यामल का कहना है कि उसे अपनी 1.5 एकड जमीन को जोतने की हर मौसम में उधार लेने की जरूरत पड़ती है कुछ साल पहले तक वह गाउं के महाजन से रेड़ लेता था जिस पर उसे 5.30 मासिक यानि की महिने का याद रखिये 5.30 मासिक ब्याज देनी पड़ती थी 6.30 मासिक आप समझ रहे हैं कितना भारी रेड़ बैंकों से आप लेंगे तो 8.10 रुपे यानि की 8.10 पिती सत बारसिक रहेगा और यहाँ देख रहे हैं आप लोग 60 येसी तरह से तो फश जाते थे किसान पिछले कुछ बरसों में से आमल गाओं के किरसी ब्यापारी से 3.30 मासिक ब्याज की इदर पर रेड़ ले रहा है यानि की चली इससे भी तो कम है जुताई के मुसम की सुरुआतों ने पर ब्यापारी रेड़ पर किरसी समंदित आगतें जरूरते मोहा कराता है जिससे फशल त्यार हो जाने पर बवबस करना होता है रेड़ पर ब्याज के अलावा ब्यापारी किसान से वादा लेता है कि वह अपनी फशल उसी को बैचेगा इस तरह ब्यापारी निश्यंत है कि रेड़ की अदाएगी समय से हो जाएगी फशल की किसानों कीमत पर व Mackey खरीद कर व बाद में कीमत बढ़ने पर हैं मुझाका कमाता है दो विस समय ने दो होता है वह फसल सच्टे में खरीद कर बात में कीमत बढ़ने पर बहचता है यह सभी पिक्रिया आप लोग उने ग्रामीड चेत्रों में देखी है अभी भी चलती रहती है कि आप जिससे बीच के लिए या पिर कभी भी आपको जरूरत है तो रिड़ लेते हैं जिस महाजल से या सेट से या व्यापारी से तो आप क्या करते हैं उसी को फसल बहचने होती है आप किसी और को फसल नहीं बहच सकते हैं एक आपके दोनों के बीच बादा होता है यानि कि करार होता है कि आपकी जो भी फसल होगी वो उसी को बहचने पड़ेगी और आपने अपसर देखा ह जो आपका सेट होगा जिससे आपका उधार देना रहता होगा वो सस्ता करीबता है बाकी जो भी सेट रहते हैं उनके मुकादे लेकिन फिर भी हमारे पास समस्या है यानि की पास हमारे पास कोई बिकल्प भी नहीं होता है अब बात करते हैं हम अब अरुन से मिलते हैं जो एक किसान मल्दूर के काम का निरिक्षन करा है अरुन की पास साथ ही कर जमीन है अरुन सौनपर की उन कुछ लोगों में से है जिसे क्यती के लिए बैंक ते रिड़ मिलता है इस रिड़ पर बासी ब्यात दर आट दिसमला पां कि आप समझें 100 रुपे को आप ले लीजे आपको महाजन से यानि कि साहुकारों से आप ले रहे थे जब आपको सौ साल बार में 100 रुपे पर 60 रुपे और जोड़ कर उसमें ब्यात देना होता था लेकिन आपको अगर बैंक से आप रिडर ले रहे हैं तो यहां आपको इस रिडर की अधायगी कर देगा वाए बाकी आलू की फसल को सीथ बंदार गिरह में रखकर बैंक से इसके बदले नया रिडर लेने के लिए दरफ़ास देना चाहता है बैंक किसानों को ऐसी सुपधा देने के लिए त्यार है जो पहले भी खेतों के लिए उससे रिडर ल देते हैं तो एक आपकी पर मतलब मजबूरी रहती है आपकी कि आपको पसल बहचनी ही होगी उसे तो इससे में भी देख सकते हैं कि किस तरह से किसान फच जाते हैं लेकिन जो भी बैंक से देते हैं रिडर वो फायदे में रहते हैं रमा रमा निकट के कित में किसी मजदू पर करच करने के लिए भी उसे करज लेना पड़ता है रमा करच के लिए अपने मालेक पर जो सौनपुर का मद्ध वर्गी है भू स्वामी यानि कि आस्रेत उन पर आस्रेत है भू स्वामी उसे 5.30 मासिक व्यादतर पर रिड देता है रमा उस करच को भू स्वामी के यहां काम करके वापस करती है अधिकांसता रमा को नया रेड़ लेना पड़ता है जब की होए पुरान रेड़ लोटा भी नहीं पाती वर्तमान में उसे भूस्वामी के 5000 रुपी देने है यह भी भूस्वामी उसके साथ अच्छा बेवार नहीं करता है फिर भी होए उसके लिए लगा पहले वाली की और रमा की हाला समझ सकते हैं आप लोग एक किस तरह से मतलब फसे हुए है एक तरह से देख रहे हैं आप लोग और इनमें एक क्या हो दिगा कि आप सोचें कि अगर इस जनम में यह नहीं चुका पाए तो इनके बच्चे आएंगे वह भी इस तरह से इन्हें करण नहीं चुका पाते हैं अब बात करते हैं सहकारी सम्तियों से रड यतिनों ने भी काफी अन्यत्तक अच्छी भूमिका निवाई हुई अमारे देर्स में बैंकों के अलावा गिरामीड शेत्रों में सस्ते रेड़ का एक अंसरो सहकारी सम्तिया है सहकारी सम्ति के सदस अपने संसादनों को कुछ शेत्रों में सहयोग के लिए एकत्तित करते है कई पिकार की सहकारी सम्तिया संभव हों जैसे किसान और बुनकरों एवं उद्दोगिक मजदूरों इत्यादी की सहकारी सम्तियां करसक सहकारी सम्ति सौनपुर के नदी के गाओं में काम करती है इसके 2300 किसान सदस्ते हैं कितने 2300 किसान सदस्ते हैं यह अपने सदस्तों से जमा पराप्त करती है और इस जमा पूझी को रड़ आधार मानती हुए इस सहिकारी सम्ती ने पैंग से बड़ा रड़ पराप्त किया है इस पूझी का इस्तिमा सदस्तों को करत देने के लिए किया जाता है यह रड़ लोटाने के बाद खर्च का दू तरिस्तिति में इससे हम लोग रिड लेकर रहते हैं अब बात करते हैं महारत में उपचारिक छेत्रक में साथ हमने उपर के उधारणों में देखा है कि लोग विविन स्रोतों से रिड प्राप्त करते हैं विविन पिकार के रिड को दो बर्गों में माठा जा सकता है से और सहकारी समतियों से कर्द लेंगे उसको सामिल किया जाता है अगर हम लोग अनुपचारिक उधार करता में बात करें तो इसमें साहुकार, ब्यापारी, मालिक, रिस्तेदार या दोस्त इत्यादी सामिल लेती है आले केक में आप भारत के गरामी परिवारों के लिए जो इह आपके याद रखिए आकड़े भले पुरान है वो बस आपको समझना है ठीक है अब यहाँ आप देख रहे होंगे 33-33 साहुकारों से किसे ए साहुकार किसमें आते हैं अनुपचारिक ठीक है रिष्टेदार इवा मित इसमें आते हैं 8-33 है किसमें अनुपचारिक जमीदार अनुपचारिक 1% और अनुपचारिक में 2% ठीक है यह आपकी अनुपचारिक सिरूत है करज लेने की इस तरह आप देखेंगे तो यह आपकी अपचारिक है सहकारी 1% सहकारी समतियाओ बैंक से 25% बेवसाइक बैंक 25% अनुपचारिक सिरूत 5% 36% के गरीब आपका आ रहा है अपचारिक सिरूतों से रड़ बिया जा रहा है बाकी का या नहीं कह सकते हैं कि थोड़े ही मतलब इस्तिदी ठीक कह सकते हैं और नहीं खराब कर सकते हैं क्योंकि आधे से आधे ही के बरावा लगवाग आपका करज लिया जा रहा है किससे अपचारिक लोगों से और अनुपचारिक लोगों से लगवाग उतना ही लिया ज जिन जो उप्चारिक तरीकों से जो भी आपका रिड लेते वो फायदे में भी रहते हैं आप लोग अक्सर देखते रहते हैं बारती रेजर बैंक रिड रेणों को उप्चारिक तरोतों की कारपणाली पर नज़र रखता है उधारन के लिए हमने देखा हैं कि बैंक अपनी जमा का एक निहुंतम नगत इससा अपने पास रखता है RBI नज़र रखता है कि बैंक वास्ताव मैं नगत से से बनाए हुए है RBI इस पर भी नज़ा रख्टा है कि बैंक केवल लाव अरजित करने वाले विवसाईयों और व्यापारियों को ही रेड मोया नहीं करा रहा है बलकि छोटे किसानों चोटे उद्दिमों चोटे करेदारों इत्यादी को भी रेड दे रहे हैं समय समय पर बैंकों द्वाना RBI को या जानकारी देनी पड़ती है कि विक्ता और किन को रेड दे रहे हैं उनकी ब्यात की दरें क्या है एक और बाद आप लोगों ने सुनी होगी आप तो कई हमारे वारत में कई बैंकों पर ऐसा भी पीती बंद लगा दिया है कि किसानों को यह अपनी बैंक की खासी पूंजी देनी होगी और कम रिड़ पर देने होगी इसलिए इस तरह की पावंदी लगाई गई है क्योंकि किसानों की स्तिती सुदरे आप जानते हैं कि हमारी एक बड़ी जनसंक्या आदी से जानदा जनसंक्या अभी भी आपकी खेती पर ही निर्भर रहती है कई राज्यों में आप देखेंगे कि 80% तक आपकी जनसंक्या ख सकते हैं सिकाय भी नहीं कर सकते हैं याद रखिए याद्र कि वे एक्षिक फ़ए दरों पर रिड दे सकते ही यालिकि उनकी इच्छा जितनी हुई आप sem जैदा ही रड् से अपने पीसे वापस लेने लेने से रोकने वाला कोई नहीं होता है और रिड आप बैंकों से लेते हैं तो कई बार आपने सुना होगा कि अगर आपकी फसल बरबाद हो जाती है तो आपका रिड भी माफ कर दिया जाता है बैंकों के द्वारा या पर कई तरह की आपको छूट दी जाती है लेकिन साहुकारों को आपने देखा होगा कि इस तरह की कोई सुना उनके द्वारा नहीं दे जाती है अपचारिक ड्रड दाता हो कि दुला में अनुपचारिक ड्र अनुपचारिक चित्रक के जानातर ड्र ड्र दाता कहीं अधिक ब्याज वासूल करते हैं इसलिए एनुप्चारी करदाता को अधिक महेंगा पढ़ता है। इसे आप लोग वैसे भी नॉर्मन तरीके से भी समझ सकते हैं। याद रहे कि मुझे नहीं लगता है कि आपका कोई भी सब दिन में ऐसा मिलता हो जो आपको समझ में ना आता हूँ। आप देख रहे हूँगे सभी सब्दा आपको समझ में आ रहे हैं। एक कहानी पूरी लिख दी गए एक तरह से और आप अगर कहानी का रूप देकर रहने पढ़ते हैं। तो आप बहतर याद भी रख सकते हैं। वह बहतर आपके जो भी कॉंसेप्ट होंगे वो क्लियर हो सकते हैं। तो रेड की उची लागत कर रहते हैं कि करददार के आयका अधिक तरह सा रेड की अधायगी में ही खर्च हो जाता है। इसलिए करददारों के पास अपने लिए एक कम आयवर्शती है। जैसा कि हमने सौनपुर के स्यामल के मामले में देखा है। आप सोचिए उसने अगर 100 रुपे दिया है लिया है रिड तो आप सोचिए उसे 150 रुपे यानि कि 100 का रिड 60 रुपे देना होगा अगर बैंक से वो लेता है तो आप समझे कि 108 रुपे और साहुकारों से 160 रुपे उसे बापसी करना पोड़ेगा तो बहतर इस्तिती में किसमे होगा आप लोग अगर बैंक से जो रिड लेगा क्योंकि कम से कम 8 रुपे तो देने बरो रहे हैं साल में उसे कुछ मामलों में रिड की उची ब्याददरों के कारण कर्ज वापस करने की रखम कर्जदार की आयसे भी अधिक हो जाती है इसके कारण रिड का बोज बढ़ जाता है जैसा कि हमने सौनपुर की रमा की मामले में देखा है और बैक्ती रिड जाल में फच जाता है ऐसा भी संभव है कि लोग कर्ज लेकर अपना उद्यम सुरूं करना चाहते हैं बेरेड की अधिक लागत को देखकर पीछे हड़ जा करना है और आपने बैंक से अगर लिये हैं तो यहां को 108 रोपे की करीब Kellya 9 रोपे मौ लिए 11089 रुपे आपको देना है ठीक है 108 रुपे या 9 रुपे देना है चलिए इस बार आपकी फसल भी खराब हो जाती है मालनी जे फसल खराब तो कमसे कम आपको याद रखिए कमसे कम 60 रुपे आप समझ दिए और या 8 रुपे चलिए दूसरी बार आप रिड लेकर फिर से चुका देंगी आप लो लेकिन यहां आप देखिए अगर आपको 160 देना है चाहे आपकी फसल भरवाद हो चाहे कुछ भी हो हो सकता है या बैंक की मामली में मैंने बताया कि आपको यानि कि माप करने का भी वाप्सन मिल जा या आपको कुछ चूट दे दी जाए लेकिन एक किसी भी तरह की हमदर्दी नहीं दिखाते हैं साहुकार इन्हें 160 चाहिए मतलब चाहिए इससे भी हमारे देश के किसानों की हालत बहुत बुरी तरह से प्रभावित रहती है इन सभी के काड़ों को देखती हूँ बैंकों और सहिकारी सम्तियों को जाना कर्ज देना चाहिए इसलिए इसके जरिये लोगों की आयबर सकती है और बहुत से लोग अपनी विबिन जड़तों के लिए सस्ता कर्ज ले सकेंगे एक बात और याद रखी है आप सोचिए कि हमारे देश के किसानों की आलत अच्छी रही तो आप भी देख सकते हैं कि अपना योगोदान तो करेंगे अपने परिवार का वर्रन पूर्शन तो अच्छे से करेंगे साथ ही ये अपने देश की विकास में भी सहयोग कर सकते हैं फसल अच्छी होगी तो आप सूचिए कि हम लोग खाद्यान की मामले में तो कम से कम आत्मिरवार रहेंगे और हो सकता है कि हम लोग निर्याद भी करें इसका अब बात करते हैं उपचारिक और अनुपचारिक साथ किसी क्या मिलता है आलिक दो में सहरी चित्रों में लोगों के लिए रेडर के उपचारिक और अनुपचारिक मत को दिखाए गया है आलिक में गरीब से अमीर लोगों को चार बागों में बांटा गया है आप देख सकते हैं कि सहरी चित्रों में निर्दन परिवारों की कड़्जों की 85% जरूरते अनुपचारिक सुरूतों से पूरी होती है और इस तुल्की तुल्ला तुल्ला आप सहरी इलाकों के अमीर परिवारों से करते हैं आप क्या देखते हैं, उन्हें केबल 10% कर्ज अनुन उपचारिक तरीके से जबकि 90% उपचारिक सिरोतों से लेते हैं, इस तरहे की तश्वी ग्रामीर चित्रों में भी अमीर परिवार उपचारिक रिड़ दाताओं से सस्ता रिड़ ले रहें, जबकि गरी परिवारों को कर ऐख करते हैं, क्या करते हैं, आप सोचिए कि कोई बड़ी फ्यक्टरी लगा रहा है, उसे 1 करोड लेना है कर्ज, तो सोचिए आप लोग कि उसे तो व्याज के रोम में अगर किसी साहोगा से बोले, तो 1 करोड 60 student некो उसे देना होगा, समझ सकते हैं, उतना लाव नहीं होगा जितना उसे ब्याज देना पड़ जाएगा तो वो लोग उपचारिक तरीके से ही ब्याज लेते हैं राश्टों से इस सबसे क्या पत्र चलता है पहला उपचारिक सुरूत अभी भी ग्रामी परिबारों की कुल रड जरूतों का किबल 50-30 से पूरा करबाते हैं बाकी जरूरते हैं वो अभनुपचारिक सुरूतों से पूरी होती है अनुपचारिक रड दरताओं के लिए लिये गया उधार पर आम तो सी व्याज की तर हें बहुत अधिक होती है और यह उधार करताओं कि आई बढ़ाने का काम कम ही कर पाते हैं इसलिए बैंक और साहिकारी संतियों को अपनी गतिव दियां बिसेस का गरामीड इलाखों में बढ़ाने की जरूरत है ताकि कर्जदारों को कि अनुपचारिक सिरोतों पर से निरवर्ता घंटे और अभी भी आप गरामीड चित्रों में से देखते भी हैं कि अधिकतर किसान जो होते हैं वो रिसाहुकारों पर ही निर्वर रहते हैं दूसरा दी एक तरफ उपचारिक सिरोतों का विस्तार होना चाहिए तो दूसरी ओर भी जरूरत है कि एरस सभी लोगों को प्राप्त हो सके वर्तमास में में अमीर परिबार ही उपचारिक सिरोतों से रिवर्त प्र जुखा होगा कि अगर आप बेंक का चक्कल लगाना पड़ता है या तो वहाँ रिष्पद दिने भी पड़ती है इसलिए किसान से ड़ते किस से ले लेते हैं साहु कार्म से रिड़ ले लेते हैंrov आप्सोची किसानों को स सस्ता मतलब मतलब आसानि से मथें वो तो बैंकों से लेंगे ना लेकिन बैंकों की स्थिति क्या रहती आप समझ सेकते हैं बैंकों के इन में गरीवों के साथ क्या मतलब बेवार किया जाता है यह आप लोग बेटर तरीके से समझते हैं आलेक दो को देखिए, सहरी परिवारों द्वारे लिए गए, कुल रेड का कितना पितिसत अपचारिक था, कितना पितिसत अनुपचारिक था, गरीब परिवार, 85 पितिसत अनुपचारिक सरोत से रेड की पितिसत लेता है, गरीब परिवार, और 15 पितिसत ये आपका अपचा परिवारिक सरोत्मों से रड़ लेता है दरीव परिवार की बात करा हूं और इसी यही कारन है उसका की गरीव हमेशा गरीवी बना हिरा रहता है और यहां कम संपत्ति वाले परिवारों के अगर बात करें तो 47% थे आपके अपचारिक से लेते हैं और 13% आणि कि हम लोग परिबार की बात करें तो यहाँ बद्तरपिती सत वो उख्चारिक तब आतब थिती सत अब आपकर करा लुदां कावका है और सबसक्तां के परिवार से लिए वकात कराँ हैं यहाँ सारीं आप देखते हैं कि निकीस्तिती बहतर रहती है अब देखिए से क्या आप मानते हैं कि bank इन्हें रिड़ देगा इन्हें अगर रिड़ देगा भी तो इनके एवज में भी आप समझेगी बहुत तरही किसी इन्हें दाड़ित किया जाएगा इन्हें परेसान किया जाएगा कई बार इन्हें चक्कल लगाने पड़ेंगे बैंक से और अभी भी आप देखते हैं कि कभी बैंक में जाते हैं तो आप देखते हैं कि गरीब परिवा गरीब सभी लोग लाइन में लगे रहते हैं और एक आपने देखा होगा कि अभी आता है और वो डारेक्ट अपने केवर में जाकर उस मैंजर से मिलकर अपना काम करका निकल जाता है फिर कुछ टाइम और आपको मालू चलता है कि सर्वर खराब है कुछ टाइम मालू चलता है कि बेंग में पैसा क्यतम होगे तो इस तरह से भी परिशान किया जाकता है अब यह आपकी निर्धनों की स्वेम साहता समोग यह भी आपने बहुत देखे होंगे पिछली खट पे हमने देखा कि निर्धन परिबार रिड़ के लिए अब भी अनुपचारिक सरोतों पर निर्वार रहे ऐसा क्यों है ब्भारत की समीक गिनाविट चेत्रों को में बैंक मौजूद नहीं जहाँ कहीं मौजूद भी हैं तो बैंकों से कर्द लेना आनुपचारिक सरोतों से कर्द लेने की तुल्ला में जाना मुस्किल है जो समख्या है मينने बताइई न وہ ही है जैसा कि हमने मेगा के मामले में देखा है बैंक से करज लेने के लिए रड़ाधार और विशेश कागजातों की तिरूरत पढ़ती है रड़ाधार की अनुपलगता एक प्रिमुक कारण जैसे गरीब बैंकों से रड़ ले ले पाते हैं दूसरी और अनुपचारिक रड़ाधा जैसे साहुकार इन करदारों को व्यक्ति के इस्तर पर जानते हैं और इस कारण अक्सर बिना रड़ाधार के बीच बिना रड़ाधार के भी रड़ देने के लिए त्यार हो जाते हैं करद करज़ा जरूरत पढ़ने पर पुराना रड़ चुकाय बिना भी नया करज लेने के लिए साहुकार के पास जा सकते हैं लेकिन महाजन ब्याज की दर बहुत उची रखते हैं लेन देन की लिखा पड़ी भी पूरी नहीं करते हैं और निर्धन करदारों की तो को तंग करते हैं एक बात आप लोगों को यह बता दो यह बात दोजार आठ दोजार साथ आठ की बात मुझे बैंक में अकांट खुलवाना था तो पता में मेरे अकांट नहीं खुला गया उन्हें पता नहीं था कि यह किसका बेटा है या किसके रिलेशन में हैं बाद मैं मालूष चला की जब मुझे जरूरत ही पढ़ने लगी दो जार की कि करीवे तो पताए, संडे को मेरा अकाउंट खुल गया, मेरे पिता जी गए, तो संडे को अकाउंट खुल वा ले रहा है, और मैं जब किसी का नाम लेकर विना ऐसे ही भटक रहा था, यह मतलब, आप समझे सकते हैं, गरीवी की हालत को लेकर, मतलब मैं किसी से सफारिस नहीं लगवा तो आप सोचिए, मेरा अकाउंट नहीं खुल गया, और जब मेरे पिता जी गए, उनकी जो भी चलती है, अलग बात थे उनका, तो वो गए तो उन्होंने देखा है कि संडे को, मैंने सुना है, संडे को अकाउंट खुल की अकाउंट नमबर मिल गया मेरा, जो उस बैंक का म दिद्वाब किया रहता है, हाल के कुछ बर्सों में लोगों ने गरीवों को उधार दने के कुछ नए तरीके अपनाने की कौसिस किये, इन मैंसे एक बिचार ग्रामीट चेत्रों के गरीवों, विसेस कर महलाओं को छोटे-छोटे संभू साहयता, संभू ने में संगिठित करने और उनकी बचत मुझी को इकतित करने की पर आधारित है, या पिसेस स्वयम साहयता संभू एक दूसरे के पड़ोसी 15-20 सदस होते हैं, जो नेमेत रूफ से मिलते हैं और बचत करते हैं, पिती बैक्ती बचत 25 रुपे से लेकर 100 रुपे या आतिक हो सकती है, या परिव आने वाली ब्यास से कम होती है, एक या फिर दो बरसों के बाद अगर समुव नेमेत रूफ से बचत करता है, तो समुव बैंक से रिड लेने की योग भी हो जाता है, रिड समुव के नाम पर दिया जाता है, और इसका मकसद सदस्मों के लिए स्वरोजगार के आउसर का करना है, उधारन के लिए सदस्मों को छोटे-छोटे करज अपनी गिर्वी जमीन चुड़वाने के लिए कार्चिल पूंजी की ज़रूतें जैसे बेच खात बास, कपड़े करिदने के लिए घर मकान, घर मनाने सिलाई की मसीन हद करगा, पसु इत्यादी संबत्ती करिदन करने के लिए जाते हैं, एक तरह से आप देख सकते हैं, ऐसे समुगों को गठन तभी किया जाता है, यह मतलब एक समास सेवा की तरह है, समझ रहे हैं कि मतलब सावकारों की चंगों से चुटाने के लिए इस तरह के समुग बना जाते हैं, लेकिन एक कमी ही देखे जाते हैं भी भी ग्राविट चित्रों में कमी देखने को मिल रहे हैं बच्चतों रेड़ गतिविदियों से सम्मंदी ज्यादा तर्माच पूं नेड़े समूग सदस स्वयम लेते हैं समूग दिये जाने वाले रेड़ उसका लक्ष है उसकी इस रकम ब्याददर बापस लोटाने की यहुदी आधी के बारे में नेड़े करता है इस रेड को लोटाने की जिम्मेदारी भी समू की ही होती है एक भी सदस अगर रेड वापस नहीं लोटाता था समू के अनसल इस मामले को गंभीरता से ले लिते हैं इस कारण बैंक के निर्धन बहिलाओं को रेड दैनिकली इत्याद हो जाते हैं जब भी अपने सवयम को सायता समू में संगटित कर लेती हैं या पिए उनके पास कोई रेड अधार नहीं कुड़ता है इस तरह सवयम सायता समू करतारों को रेड अधार की कमी की समस्या से उभारने में बद भी करते हैं और उन्हें समय अनुसार बिवन पिकार की अवस्रक्ताओं के लिए एक उचित ब्याचपत रेड मिल जाता है इसके अतरिक तिया समू गिरामीर चेत्रों के गरिवों को सगटित करने में मदद भी करते हैं इससे नाकेबल महलाएं आर्थिक रूप से स्वावलंभी हो जाते हैं बलकि समू की नेमित बैंकों के जरिए बैटकों के जरिए लोगों को एक आममंच भी मिलता है जहां होए तरह तरह की सामाजिक दिश्याओं जैसे स्वास्त पोसर गहरेलो इंसा इत्यादी पर आपस में चल्चा भी करते हैं यह आपको जो पिक्चर देख रहे हैं एक गुजराज में महलाओं की स्वासावायता समू की बैटक चल रही है समझें अब बात करने बंगलादेश एक आपका बड़ोसी देश आपको पता होना चाहिए तो इसके देश के ग्रामीड बैंकों की बात कर लेते हैं बंगलादेश ग्रामीड बैंकों का उचित ब्यातदरों पर गरीमों की जड़तों को पूरा करने का बड़ा सफल इतियास रहा है इसकी सुरुवात 1970 में एक चोटे प्रमानिम से हुई बस 2018 में ग्रामीड बैंकों के अब 9 लाग सदस हैं जो बंगलादेश के आपके 81,600 गाओं में फेले हुए इससे रिड़ लेने वाले जादतर महिलाएं जिनका समंद समाज की गरीब तपके से इन कर्ड़दारों में दिखा गया है कि ना केबल महिलाएं गरीब महिलाएं भरोसे मंद कर्ड़दार हैं बलकि वे विबिन तरह एक छोटी आये बारी गतिविदियों को सफलता गुरुवक शुरू करने और चला सकने में भी सच में अगर गरीब लोगों को सही और उचित सर्थों पर रेड उप्लब्द कराया जा सकता है तो लाखों छोटी लोग अपनी लाखों छोटी चोटी गतिविदियों के जड़ी यह विखास का सबसे बड़ा चमतकार कर सकते हैं आगी सस्ते ब्यात दर पर उसे रड मिल जाए बीच के लिए खात के लिए जुदाई वुआ के लिए उसके बाद एक सिचाईगी सुधा हो जाए तीसरी इसकी जरूरत है कि जब भी इसकी फदल तैयार हो जाता है तो उसका उचिदा मिल जाए बस यही तो तीन है अगर ये देख सकते हैं जहां आए दिन आपको स्थवर मिलती रहती है कि आज इतने किसानों ने सविचाइड किया आज इतने किसानों ने आत्मत्याई की कुछ सारांस दिया गया यहने भी देख सकते हैं इस अध्याय में हमने मुद्रा के आधुनिक रूपों और बैंकिंग पडाली से इसके सम्मंद्धों को देखा है एक तरफ जबा करता है अपना धन बैंकों में रखते हैं दूसरी तरफ करदार बैंकों से ड़ल देते हैं आर्थिक गतिविदियों के लिए प्रवा भी खता है एक अपड़िम्धों से रडल लेते हैं जबकिंग गरीब परीबारों को अब भी अनुपचारिक सरोतों पर ही निरवर रहना पड़ता है यह अनिवारे की उप्चारिक छित में कि कुल रिड में बिद्धी हो ताकि महेंगे वन उप्चारिक रिड पर से निर्भर्दा कम हो साथ ही बैंकों और सहकारी समतियों इत्यादी से गरीवों को मिलने वाले उप्चारिक रिड का हिस्सा बढ़ना चाहिए यह दोनों कदम विकास के लिए जलूरी भी है आप सोचे कि आप अगर लाखों रुपे की यह उजना लाते हैं किसानों को कार्ज मापी का काम करते हैं आप लोग जब भी चुना होता है यह समना करके आप लोग उन्हें इत्तल सस्ता रिड करवाने की उपलब्द करवाने की विवस्ता कर दीजिए सचाई की विवस्ता करवा दीजिए उचित मतलब जो भी उनकी फसल है उसना मूल उचित मिल जाए बस यही उपलब्द करा दीजिए आपको मुझे नहीं लगता है कि रड यानि कि माप करने की या किसी तरह से उनकी साहता करने की मदद जरूरत पड देख लीजिए वसकी वी पीडिया आपकी टेलीग्राम पर टलीए वहां से डाउलोड करके दो से थीनवार और जितने बार हो सके मैं तो कहता हूं जितना टाइम मिले पढ़ते रहे है क्योंकि यह कहां नहीं है बड़ा मंजा आता है अच्छा मालू ही नहीं चलता ही इतने टाइम में कतम हो चुकी है चौपरे अद्ध्यार में बात करेंगे बैस वीकंड भारती अर्थ वरस्तागों लोग देखेंगे बहुत ही अच्छा टॉपिक रहने वाला ये भी